Hello guys, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ब्रुस्टो का बैटरी इरेजर लिए थे, ऑनलाइन किए हुए थे, तो कल आया था। तो हम अनबॉक्सिंग करेंगे और उसके बारे में बताएंगे जो कहाँ कहाँ यूज होता है और कैसे यूज होता है उसके बारे में हम बत-, चलिए हम वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो गाइज ये है ब्रुस्टो का बैटरी इरेजर। तो यहाँ लिखा हुआ है बैटरी इरेजर, ठीक ना। और यहाँ पे लिखा हुआ है electric eraser, electric holders, two point three M M का इलेक्ट अथी इरेजर रिफिल लिखा हुआ है, फाइव एम एम इरेजर रिफिल। और यहाँ पे देखिए फाइव एम एम का दे रखा है इरेजर रिफिल, और यहाँ पे है टू पॉइंट थ्री का इरेजर रिफिल। तो ये इसमें फीचर है, इसमें दो बैटरी के यहाँ दे रखा है यहाँ पे, तो ये दो बैटरी किसमें लगता है, ठीक ना। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। पहले ये है, ले लेते हैं, इसको हम करते हैं अनबॉक्सिंग। तो ये है कुछ इस टाइप के, और इधर रिफिल है तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो ये, तो ये है फाइव एम एम का रिफिल और ये है two point three M M के रिफिल, और इसको दोनों दे रखा है लगाने पर लगेगा रिफिल। तो चलिए इसको इधर साइड में रखते हैं और इधर देखते हैं क्या लगने वाला है। और ये इधर बैटरी लगने वाला है, तो दो बैटरी हम लाते हैं। तो ये एवरीडे है, बैटरी है, तो इसको हम इसमें डालते हैं। ओहो, तो सेटिंग नहीं होगा। तो गाइज, तो ये वाला बैटरी नहीं लगता है, तो आप लोग को ध्यान देना चाहिए कि इस बैटरी के ना लगने के पीछे रीज़न है, ये थोड़ा सा बड़ा साइज आता है, इससे छोटा साइज आता है वो हो जाता है। तो छोटा साइज ये हम अभी ये लाए हैं, तो ये देखते हैं।
तो ये बैटरी है, मतलब इस, इससे भी छोटा आता है ये वाला बैटरी, तो ये वाला सेटिंग होगा उसमें। तो चलिए हम इसको हम फाड़ लेते हैं जल्दी जल्दी। तो ये एक और दो चाहिए बैटरी किसमें लगेगा।
तो ये हो गया, और चलिए हम इसको हम देख लेते हैं इसमें।
तो गाइज तो इस तरीके से है। और देखिए ये प्रेस करने से ये मतलब रन करने लगती है। देखिए प्रेस करने से, हल्का प्रेस कीजिएगा बस ये रन करने लगती है। तो ये है। और इसमें जो अभी इरेजर लगा हुआ है वह है मतलब फाइव एम एम का है इरेजर। तो इसको हम निकालेंगे, दूसरा इरेजर भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम इसको निकाल लेते हैं।
तो ये।
निकल गया, तो ये निकल गया। और हम 2.3 का इरेजर है तो इसमें ये लगा देंगे और इसको हम इसमें सेटिंग कर देंगे। हल्का सा प्रेस कर देंगे और अंदर चले जाएँगे। और इसको भी देखिए ये भी रन कर रही है, देखिए ये भी रन कर रहा है, देखिए ये भी रन कर रहा है। तो चलिए हम इसको यूज करके देखते हैं और कैसा वर्क करता है। तो चलिए paper लाते हैं और वहाँ पे देखते हैं। तो गाइस ये paper ले आए हम। तो चलिए इस पर हम पहले charcoal pencil यूज करके देखते हैं। अब हम ग्रेफाइट यूज करते हैं। अब हम कलर पेंसिल यूज कर लेते हैं। और पहले हम सबको ब्लेंडिंग कर लेते हैं। तो चलिए हम यूज करके देखते हैं कैसा वर्क करता है। तो ये स्मूथली मतलब एकदम मतलब इरेज हो जाता है, मतलब हल्का मतलब प्रेशर एकदम हल्का सा देने से ही मतलब इरेज हो जाता है। अब चलिए हम ग्रेफाइट पर देख लेते हैं। तो ये है। और एक चीज़ है, इसमें डस्ट लग जाता है तो आप एक paper रखिए, उस पर मतलब हल्का सा चला दीजिएगा, अपने आप साफ हो जाएगा।
और एक देखिए एकदम साफ हो गया। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इसको अगर ज़्यादा प्रेस कीजिएगा तो ये अपने आप रुक जाएगी, तो इसलिए मतलब हल्का प्रेस कीजिएगा बस, बहुत अच्छा से मतलब इरेज हो जाता है। तो चलिए अब कलर पेंसिल पर देखते हैं ये कैसा इरेज होता है। इस पर भी एकदम अच्छा से इरेज हो रहा है। देखा जाए तो मोनो ज़ीरो इरेजर का जो होता है लीड, मोनो ज़ीरो इरेजर का, तो वो भी मतलब 2.3 का ही इरेजर रहता है। तो ये इससे मतलब काफ़ी मतलब प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है और मतलब प्रेशर अप्लाई करना पड़ता है तब जाके मतलब इरेज होता है। चलिए चारकोल तो हल्का फुल्का हो जाता है, बट ग्रेफाइट नहीं हो पाता है। क्या देखिए इसमें बहुत मतलब ज़्यादा मतलब प्रेशर देना पड़ता है, तो ये चीज़ होता है, दो बार तीन बार चलाना पड़ता है तब जाके इरेज होता है। और कलर पेंसिल भी मतलब इरेज नहीं हो पाता है। तो ये चीज़ है दोनों में डिफरेंट, क्योंकि ये एक लेयरिंग चलाना पड़ता है तो उतना ही में नहीं हो पाता है। और इसमें है कि मतलब लेयरिंग बाय लेयरिंग चलने लगता है, मतलब इलेक्ट्रिक है तो मतलब बैटरी इरेजर है तो लेयरिंग बाय लेयरिंग चलता है, तो इसके कारण मतलब इरेज हो जाता है। अब हम इसमें देखते हैं फाइव एम एम का रिफिल लगाकर मतलब कैसा वर्क करता है, उससे मतलब कैसा इरेज हो पाता है। तो चलिए हम इसमें फाइव एम एम का इरेजर लगाते हैं। पहले फिर से हम ग्रेफाइट यूज कर लेते हैं और उसके बाद चारकोल यूज कर लेते हैं। और इसके बाद फिर से हम कलर पेंसिल यूज कर लेते हैं। हल्का सा ब्लेंडिंग कर लेते हैं। तो चलिए फाइव एम एम का रिफिल इसमें डाल दिए हैं। तो चलिए हम इसे देखते हैं इरेज करके कैसा इरेज हो पाता है।
मतलब अच्छा इरेज हो पाता है ग्रेफाइट में भी, क्योंकि ये तो मतलब और भी मोटा है मतलब है रिफिल तो और अच्छा से आता है। और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, मतलब ये थोड़ा सा हाथ में पकड़ने में हल्का वाइब्रेट करता है, तो ये चीज़ है क्योंकि सब दिन तो हम लोग मोनो ज़ीरो इरेजर यूज किए हैं और अभी मैं फर्स्ट बार ही मैं यूज कर रहा हूँ इलेक्ट्रिक इरेजर, मतलब battery eraser, तो थोड़ा सा है तो आदत हो जाएगा, मतलब लगातार अगर यूज करेंगे इसको तो हमको आदत हो जाएगा। तो चलिए हम चारकोल पर देखते हैं। एक चीज़ है कि हल्का सा प्रेस देना पड़ता है, अगर ज़्यादा प्रेस दीजिएगा तो ये मतलब बंद हो जाता है। देखिएगा, देखिए मतलब ज़्यादा प्रेस दीजिएगा मतलब बंद हो जाएगा, नहीं चलेगा। अब हम अब हम देखते हैं कलर पेंसिल पर। हम देखा जाए तो बहुत अच्छा मतलब वर्क करता है। मेरा रिकमेंड तो यही रहेगा कि आप लोग अगर बिगनर हो तो आप लोग ये मत लेना, क्योंकि बिगनर के लिए बेस्ट नहीं है, क्योंकि अभी आपको प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। तो इसलिए हम मैं चाहूँगा कि आप लोग प्रैक्टिस करो, उसके बाद ये लेना। आपको हाईलाइट के लिए चाहिए तो मोनो ज़ीरो इरेजर ऑर्डर कर लेना, मतलब वो बेस्ट रहेगा। बट अभी बिगनर हो, अभी मैं सीख रहा हो मतलब तो नहीं लेना ये, मैं कहूँगा। मतलब पैसा फंसा हुआ और इसको यूज़ करना उतना आएगा नहीं। और ये सब है कि ये ज्वेलरी वगैरह जो होता है ना, उसमें ज़्यादा ये काम आता है। और हाइपर रियलिस्टिक अगर आप ड्रॉ करते हो तो वहाँ पे ज़्यादा इसका काम आएगा, क्योंकि वहाँ पे ग्रेफाइट या चारकोल का अगर यूज कर रहे हो तो वहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा डस्ट मतलब रहता है डार्क, तो वहाँ ये मतलब प्रेशर भी करने से नहीं हो पाता है। तो इसके लिए बेस्ट है, तो मतलब हम लोग के लिए ठीक है, बट आप लोग ऐसा मत लेना क्योंकि अभी बिगनर हो तो नहीं लेना। और कमीशन वर्क के लिए तो और भी बेस्ट है, क्योंकि ज्वेलरी वगैरह हो गया, तो क्लॉथ वगैरह अगर बनाते हो उसमें अगर ये मतलब ज्वेलरी वगैरह का आता है तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा मतलब बेस्ट रहता है। तो ये है कुछ। तो इसमें दो रिफिल आता है, जो कि मैंने वीडियो को शुरू करते ही मैं बता दूँ, इसमें दो रिफिल आता है। इसमें अभी फाइव एम एम का लगा हुआ है रिफिल, और यहाँ पे ये है मतलब टू पॉइंट थ्री एम के है, जो कि इसमें भी लगा हुआ है मोनो ज़ीरो इरेजर में। तो यह कुछ है। तो आप लोग का कैसा वीडियो लगा तो आप लोग कमेंट कीजिए, और मैं इस तरह का ट्यूटोरियल भी लाते रहता हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.